Pixel 8 को मैं काफी दिन से यूज कर रहा हूँ एज अ प्राइमरी डिवाइस और इसका ना मैंने एक इन डेप्थ रिव्यू करा था, लेकिन इसके बाद ना मैं अपडेट का वेट कर रहा था कि यार कोई अपडेट और उसके बाद मैं देखता हूँ क्या मेरा यूजर एक्सपीरियंस बेटर होता है या फिर नहीं। और देखो अपडेट आ चुका है, मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ और उसके बाद भी ना एक हफ्ते से मैं इसे यूज कर रहा हूँ। तो आज मैं आपको इन डेप्थ रिव्यू देने वाला हूँ After update Pixel 8 का। क्या अब आपको ये फोन लेना चाहिए या फिर नहीं, इसका जवाब मैं आपको वीडियो के एंड तक जरूर दूंगा। लेकिन चैनल पर पहली बार है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मेरा नाम है अभिनव और आप देख रहे हैं Jagran HiTech. अब जैसा आप देख सकते हो थर्टी टू एमबी साइज का इसका अपडेट था, तो मैं था यार इतना छोटा सा साइज का अपडेट दिया, पता नहीं कितना ये क्या ही ठीक करेगा। और सबसे बड़ी बात जानते हो आप क्या, जो पिक्सल मुझे इश्यूज लगते हैं भाई, इंस्टॉल होने में ना एक डेढ़ घंटे लग गए थे। मुझे लग रहा था भाई इतना टाइम क्यों लग रहा है इतने छोटे से अपडेट का। और जैसा आप अपडेट में पढ़ पा रहे होगे ना, इसमें लिखा हुआ है क्रिटिकल बग फिक्सेस है और ओवरऑल जो performance को भी स्टेबलाइज कर रहा है ये। लेकिन अब मैं ओवरऑल यूजर एक्सपीरियंस की बात करूँ ना, तो सबसे पहले देखो performance में कोई भी इशू पहले भी नहीं था। अगर हम डेली यूसेज की बात करें, डे टू डे टास्क में आराम से चल जाता है, कोई भी ऐसे लैग मेरे को अभी भी देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन कुछ बग फिक्सेस हैं जो नए आए जो कि पहले नहीं थे, जो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। लेकिन जनरल performance में ना अभी भी आपको कोई इशू नहीं आएगा। और heating की अगर मैं बात करता हूँ, जो सबसे पहला मेरा एक मेजर इशू है Pixel 8 के अंदर, देखो वो जो है अभी भी सॉल्व नहीं हुआ है। मेरे को लग रहा था कि क्या पता यार एक अपडेट सबसे जो पहला होगा वो इस इशू को सॉल्व करेगा, क्योंकि देखो heating ना अगर आप जब भी आप आउटडोर यूज कर रहे हो अभी भी काफी ज्यादा हीट ये कर रहा है, खासकर जो डेटा पे जब ये फोन आप यूज करते हो। वाईफाई कंडीशन में मैंने नोटिस करा ये इतना हीट अप नहीं होता है। और देखो जो केस है ना, आपको दिखाता हूँ कि ये काफी ज्यादा दिख रहे हो कि ना ये थिक केस है और उसके बाद भी ना मैं हीट पूरा फील कर पाता हूँ। तो इससे आप समझ सकते हो कि फोन सच में काफी ज्यादा वार्म हो जाता है। और अभी जो दिल्ली में वेदर भी है ना वो काफी ज्यादा कोल्ड है और उसके बाद भी हीट अप करना मेरे हिसाब से ना गूगल को बहुत जल्दी से सॉल्व करना चाहिए। जब इनका पोस्टर आया था ना कि कमिंग इन हॉट, मेरे को लगता है गूगल ने काफी ज्यादा सीरियस ले लिया कि इतना हॉट फोन इसे बना रखा है। मेरे हिसाब से समर आने से पहले भाई इस इशू को रिजॉल्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब देखो जो सबसे पहला इशू जो मेजर था heating का वो तो अभी सॉल्व नहीं हुआ, लेकिन एक जगह मुझे थोड़ी इंप्रूवमेंट लगी अपडेट के बाद, वो था बैटरी लाइफ के अंदर। अब इसके अंदर जो मेरे को स्क्रीन ऑन टाइम था वो लगभग साढ़े चार घंटे का मिल रहा था, लेकिन अपडेट के बाद मुझे थोड़ा माइनर इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। अब मेरे को ऑलमोस्ट पांच घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाता है अगर आप मॉडरेट यूसेज करते हो तो। और इसके अंदर ना कोई भी गेमिंग नहीं होता है और पिक्सल वैसे भी गेमिंग के लिए नहीं बना है। तो मेरे हिसाब से ना अभी भी जो है ये शाम तक का ही फोन है, मतलब आपको एक पावर बैंक जो हैवी यूजर है ना उनको जरूर रखना चाहिए। और मेरे को लगता है ना जब भाई स्मॉल डिवाइस बनाते हैं ना तो मेरे हिसाब से ना उसका बैटरी बैकअप अभी भी जो है उतना ऑप्टिमम नहीं आता जो आपको पांच हजार एमएच वाले फ्लैगशिप्स में मिलते हैं। कैमरा में देखो पहले भी कोई इतना मेजर इशू नहीं था और अपडेट के बाद भी ना मुझे कोई भी ऐसी दिक्कत देखने को नहीं मिली, जैसा पहले परफॉर्म कर रहा था अभी भी वैसा ही कर रहा है। और ओवरऑल जो पिक्सल का कैमरा ना फ्लैगशिप लेवल का है उसमें आपको कोई भी इशू अभी भी नहीं आएगा अपडेट के बाद भी। अब देखो जो मैं बग्स की बात करता हूँ मैं आपको बता दूं दो तीन बग्स हैं जो आपको नॉर्मल आपको दिख जाएंगे कभी कभी। ऐसे हॉटस्टार में जब भी आप फुल स्क्रीन करते हो ना फुल स्क्रीन पे नहीं जाता है, कई बार बैक करके ना आपको दोबारा से उसे ओपन करना था तभी आपका फुल स्क्रीन मोड में चलता है। और दूसरा जो यूट्यूब में कभी कभी ओपन करता हूँ तो यार वो ना मेन स्क्रीन पे ही रह जाता है, यूट्यूब लोगों के साथ वो कभी भी अंदर जाता है नहीं, तो उनको रैम से क्लियर करना पड़ता है और दोबारा ओपन करना पड़ता है। और कुछ ना एक मैं नया इशू कुछ दिन से फेस कर रहा हूँ कि जब भी मैं Twitter या फिर Instagram खोलता हूँ ना कभी कभी कमेंट्स लोड नहीं होते और दूसरा ना Twitter पे जो इमेजेस होती है वो लोड नहीं होती। तो मेरे को लग रहा था शायद मेरे नेट का इशू, लेकिन बाद में पता चला कि इस फोन का ही दिक्कत अभी आया है अपडेट के बाद से।
अब दूसरा मेजर इशू मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था पिक्सल के कि ना नेटवर्क के इश्यूज काफी ज्यादा रहते हैं और अपडेट के बाद ना मुझे इसमें भी थोड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है कि काफी जगह पे ना अब नेटवर्क आ रहे हैं। अभी भी मैं बेस्ट नहीं बोलूंगा, देखो काफी सारे फोन जो रहते हैं ना इससे बहुत ज्यादा बेटर परफॉर्म करते हैं, उल्टा आईफोन भी काफी ज्यादा बेटर परफॉर्म करता है, जबकि आईफोन कई जगह पे नेटवर्क उतने अच्छे नहीं देता। लेकिन पिक्सल अभी थोड़ा बेटर हुआ है, लेकिन अभी भी जहां पे बाकी सारे फोन है वहां अभी भी टच नहीं कर पा रहा, थोड़ा और इंप्रूव इसको जरूर करना चाहिए अपने नेटवर्क में। अब तीसरा ना सबसे बड़ा मेजर इशू जो मेरे को ना पर्सनल यूसेज में काफी ज्यादा इफेक्ट करा है वो था इसका डेटा। जो पिक्सल में ना मेरे को फाइव बहुत कम नेटवर्क आ रहे थे, तो बोला अपडेट के बाद क्या पता बेटर हो जाए, लेकिन यार नहीं, सैडली अभी भी जो है ना काफी जगह पे फोर आता है और वो भी उतना अच्छे से नहीं चलता। और मैंने चेक भी करा गूगल के ऑफिशियल साइट पे, भाई इस पे लगभग सारे फाइव जी बैंड्स है, उसके बाद भी ये इशू आना, मुझे नहीं पता कि हार्डवेयर का इशू है या फिर सॉफ्टवेयर का, लेकिन अभी भी ना मैक्सिमम जगह पे जहां मेरे को सारे फोन फाइव जी देते हैं ना यार, ये अभी भी फोर जी दे रहा है। अब मैंने फिर एक चीज नोटिस की थी Twitter पे ना काफी सारे लोग एक सवाल जरूर पूछे थे कि यार Pixel 8 pro या फिर 8 लेना चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि ना काफी सारे यूजर जो है इन्होंने पहले लिया था वो इसे यार अब बेच रहे हैं और उसके बाद ना आपको लेने का देखो टेम्पटिंग हो जाता है क्योंकि उनका जो प्राइस है ना अच्छा खासा गिर जाता है। गूगल का ना सबसे बड़ा मैं बताता हूँ ड्रॉबैक यही है कि उनका प्राइस ड्रॉप ना बहुत ही बेकार, मैं बोलूंगा रीसेल वैल्यू वो बहुत ही बेकार रहती है। और जैसे Pixel 8 pro आप देख पा रहे हो, एक बंदे ने 75 के में यार बेच दिया, सोचो जो एक लाख छह हजार का फोन है वो 75 के में बेच रहा है। और काफी जगह मैंने OLX पे ये भी देखा जो Pixel 8 है जो मैं यूज कर रहा हूँ यार वो अंडर 60, अगर आप उनके साथ बार्गेन करोगे तो 50 के तक में वो अपना फोन बेच दे रहे हैं। तो भाई पचास हजार में भी फोन आपको लेना चाहिए या फिर नहीं, सबसे बड़ा सवाल देखो यही है। तो देखो मैं रेकमेंड नहीं करूंगा, अगर वो इतना लॉस लेके भी अगर वो फोन बेच रहे हैं तो आप सोचो उनका एक्सपीरियंस कितना बुरा रहेगा। और मैं भी जो इस फोन को यूज कर रहा हूं ना, मैं अभी रेकमेंड नहीं कर सकता अगर आपको फिफ्टी थाउजेंड में भी अगर फोन मिलेगा तो, क्योंकि जब तक अपडेट आके इसको बेटर नहीं बनाते अभी ये यूज करने लायक नहीं है, क्योंकि हीटिंग सच में बहुत ज्यादा है और नेटवर्क के इश्यूज जो डेटा को लेके वो भी काफी ज्यादा है। फिर भी देखो अगर आपके इस फोन के रिगार्डिंग कोई भी सवाल हो कि यार वो जानो पिक्सल के बारे में, रिप्लाई करने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी।